नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Dhananjay mishra. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे भारत की प्रमुख झीलों के बारे में, जिसे अभ्यास प्रश्न के तौर पर देखेंगे। इससे पहले हम तीन वीडियो में ट्रिक के माध्यम से जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड तथा राजस्थान की जो झीलें हैं उसको देखे हैं। उसी पर आधारित ये अभ्यास प्रश्न है और कुछ प्रश्न इसमें उसको भी शामिल किया गया है जो अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगी। इसे स्टार्ट करने से पहले आपको एक खास जानकारी दे दें कि आप टेलीग्राम पे जो ग्रुप बना है उसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे प्रीवियस ईयर के जितने क्वेश्चन होते हैं प्रत्येक दिन क्विज के रूप में हम डालते हैं, तो उससे आपका जो है कि अभ्यास होता रहेगा। उस ग्रुप का जो है कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप टेलीग्राम पे study with Dhananjay Mishra search करके भी आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक पर भी जो ग्रुप बना है उसमें भी प्रत्येक दिन हम एक क्वेश्चन डालते हैं अभ्यास के तौर पे, तो आप फेसबुक पे जो ग्रुप है वहाँ भी study with Dhananjay Mishra search करके आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए तथा फेसबुक पे बने पेज को भी लाइक कर लीजिए। तो आइए अब इस सीरीज को हम स्टार्ट करते हैं। तो इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि भारत की सबसे बड़ी ताज़ी पानी की जो झील है वो कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील कौन सी है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, वुलर झील। वुलर झील आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं। लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर। तो लोकटक झील आपकी मणिपुर में स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है कि विश्व प्रसिद्ध खारे पानी की झील सांभर झील किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान में। तो सांभर झील आपकी राजस्थान में स्थित है। राजस्थान की जो प्रमुख झीलें हैं उसको हम ट्रिक से बताए थे, तो उसका ट्रिक जो है कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, या एक बार फिर से हम उस ट्रिक को बता देते हैं। राजस्थान की जो झीलें थी उसका ट्रिक है कि जयराज पीला डंडा से झील को साफ किया। अब इसका मतलब आप वहाँ ट्रिक से देख लीजिएगा प्लेलिस्ट से। अगला प्रश्न है कि जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर जलाशय किस नदी पर निर्मित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, चंबल नदी पर। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आपका पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक लैगून झील है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, पेरियार झील जो है कि लैगून झील है। अब आप यहाँ पे लैगून झील का मतलब नहीं जानते होंगे तो हम बता देते हैं आपको कि जो लैगून झील होता है वो समुद्र या जो महासागर है उनके पास जो खारे पानी की झील होती है उसे ही लैगून झील कहते हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं।
छठवां प्रश्न है आपका कि हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच कौन सी झील स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number D, Hussain Sagar झील हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। भारत की प्रसिद्ध लैगून झील है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, चिल्का झील। चिल्का झील जो है कि भारत की प्रसिद्ध लैगून झील है। अभी हम लैगून की परिभाषा आपको बताए हैं। अब अगला प्रश्न है कि नागिन झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है option number A, Jammu Kashmir. और जम्मू कश्मीर में जितनी भी झीलें हैं उसका हम ट्रिक बताए थे कि जिस भी झील के नाम के अंत में अगर नाग या नागिन शब्द लगा है तो वह जितनी भी झीलें हैं वो जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। तीन ऐसी झीलें हैं जो जम्मू कश्मीर में स्थित हैं, लेकिन उनके नाम के सामने, नाम के बाद में वो नाग शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। तो इसका भी ट्रिक हम बनाए थे कि वह मॉडल बनाकर नाग देखने गई। वह से आपका हो जाएगा वुलर झील, माँ से आपका हो जाएगा मानसबल झील और डल से आपका हो जाएगा डल झील। और बाकी जितने जो है झीलों के नाम के पीछे अगर नाग लगा है तो सब जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है? मतलब झीलों का जिला लेक डिस्ट्रिक्ट का आशय है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, नैनीताल, और नैनीताल उत्तराखंड में स्थित है। अब अगला है कि लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र। तो लोनार झील आपका महाराष्ट्र में स्थित है। अब अगला प्रश्न है ग्यारहवां कि मानस बल झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Jammu Kashmir. अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं कि जम्मू कश्मीर में कौन सी झील स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनंतनाग झील, ऑप्शन नंबर डी। अनंत नाम यहाँ पे लिखा है जो कि गलत है, मिसप्रिंट हो गया है, ये अनंतनाग है। और जैसा कि हम बताए थे कि जिस भी झील के नाम के पीछे अगर नाग शब्द या नागिन शब्द लगता है तो जम्मू कश्मीर में स्थित होता है। बाकी चिल्का झील आपकी उड़ीसा में स्थित है और सांभर झील और पिछौला झील ये दोनों राजस्थान की झीलें हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। तेरहवां प्रश्न है कि नौकुचिया ताल झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तराखंड में। और उत्तराखंड की जितनी भी झीलें हैं उनके नाम के पीछे ताल शब्द जुड़ा रहता है, जैसे नैनीताल और आपका जो है कि मानस ताल, तो ये सब है। उसके बाद आइए अब आपका चौदहवां प्रश्न है कि राजसमंद झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान झील, सॉरी राजस्थान। अगला प्रश्न है पंद्रहवां कि कौन सी झील राजस्थान राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डिंडवाना झील, क्योंकि डल झील और वुलर झील ये दोनों जम्मू कश्मीर में स्थित हैं और राजस्थान में डिंडवाना झील स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि शेषनाग झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Jammu Kashmir. अगला प्रश्न है कि यहाँ पे लुम हो गया है जो कि मिसप्रिंट है, लुड़करनसर झील है, ठीक है, लुड़करनसर झील। एक बार फिर से देख लीजिए, लुणकरणसर झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान। अब अगला प्रश्न देखते हैं, राजसमंद झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान। अगला प्रश्न है कि खुरपा ताल झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उत्तराखंड। और आपका इस सीरीज का अंतिम प्रश्न है कि उत्तराखंड में स्थित झील है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा माला ताल झील, क्योंकि जैसा ट्रिक में बताया गया है कि जिस भी झील के नाम के अंत में अगर ताल शब्द का प्रयोग होता है तो सभी झीलें उत्तराखंड में स्थित होती हैं। तो उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, तथा इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी वीडियो की अपडेट है वो आप तक सही समय पर और आसानी से पहुंच सके। और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि जितने भी छात्र हैं उन तक पहुंच सके और वो भी इस वीडियो का पढ़कर लाभ ले सकें और अपना ज्ञान का वर्धन कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।